स्वागत है आप सभी का science and fun पे 11 ट्वेल्थ के चैनल पे, जहां पर टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। और फाइनली Organic chemistry, जिसकी बहुत टाइम से आप लोगों को डिमांड थी, Organic chemistry के लेक्चर्स अब इस चैनल पे आना शुरू हो जाएंगे। वी आर होपिंग सो कि हम इस चैप्टर को, क्योंकि आपको शायद पता हो कि हमारी पूरी Organic chemistry का सबसे, मतलब पूरी Organic chemistry कह रहा हूँ, सॉरी, पूरी 11th की केमिस्ट्री का सबसे बड़ा चैप्टर है ये Organic chemistry। मतलब आ, अगर मैं आपको वैसे समझाऊं तो इक्विलिब्रियम भी काफी बड़ा है, लेकिन इक्विलिब्रियम में नंबर ऑफ कंसेप्ट्स कम है, क्वेश्चंस बहुत करने पड़ता है जिसकी वजह से वो बड़ा हो जाता है। लेकिन यहाँ पे अपने आप में कंसेप्ट्स ही बहुत ज्यादा है। सबसे बड़ा टॉपिक जो यहाँ पे है वो है Nomenclature। जहां तक मुझे लगता है हमें Nomenclature में ही आ, दो से लेके तीन लेक्चर लग जाएंगे। उसके बाद सेकंड सबसे बड़ा टॉपिक है आइसोमेरिज्म, जो कि हम यहाँ करेंगे। सीबीएसई से इस साल कुछ टॉपिक्स डिलीटेड हैं, पहले जो डिलीटेड नहीं है उनको खत्म करेंगे और फिर जो बाकी बच्चे हैं जो दूसरे बोर्ड्स के हैं उनके लिए जो डिलीटेड पार्ट है वो भी हम लोग ले आएंगे। लेकिन इसका जो फर्स्ट लेक्चर है हमारे पास, यानी Organic chemistry में, आप सबको पता है Organic chemistry क्या होता है। Organic chemistry में हम लोग कार्बन की पढ़ाई करते हैं। कार्बन की पढ़ाई क्यों करते हैं? बिकॉज हमारे आसपास, ये आपने टेंथ में पढ़ा हुआ है, हमारे आसपास पाए जाने वाले अगर 100 compounds हैं और अगर आप उनमें जरा नजर मारे तो 100 में से आपको 50 से भी ज्यादा compounds के अंदर कार्बन मिलेगा। अपने कमरे में 100 से 100 कोई भी चीज आप अपने कमरे में उठा लो, मैं लिखित में दे सकता हूं 50 से ज्यादा चीजों में आपको कार्बन मिलेगा। 50 में नंबर कम बोल रहा हूं, हो सकता है ये नंबर 90 पार भी हो जाए, बट मैं अपना ऑन अ सेफर साइड लेके चल रहा हूं, तो 50 से भी ज्यादा चीजों में कार्बन मिलेगा। और इसका रीजन शायद आप लोग जानते हैं कि कार्बन कैटिनेशन यानी कि अपने आप से जुड़ने की ताकत रखता है, और वहीं पे कार्बन के पास टेट्रावेलेंसी यानी चार बॉन्ड बनाने की भी ताकत है। तो इन सब रीजन की वजह से कार्बन बहुत सारे compounds फॉर्म करता है जिन्हें organic compounds कहते हैं, और उसकी पढ़ाई को हम लोग Organic chemistry बोलते हैं। तो लेक्चर वन को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम लोग Nomenclature यानी आईयूपीएसी नेमिंग से शुरू करेंगे, आ, कि कैसे compounds का आईयूपीएसी नेम देना होता है। अब जैसे कि टेंथ क्लास में हमारा कार्बन कंपाउंड चैप्टर आया था, और जो लास्ट ईयर बच्चे थे, लास्ट ईयर मतलब आज जो 11th में जो आप लोग हैं, टेंथ में ये चैप्टर बहुत सारा डिलीटेड था, तो इसलिए आप लोगों ने शायद Nomenclature ना पढ़ाओ, और अगर पढ़ा भी है तो कोई बात नहीं, हम इस लेक्चर के अंदर टेंथ वाले Nomenclature को रिवाइज कर रहे हैं। और आप सबको पता होना चाहिए कि अगर आपने hydrocarbons, carboxylic acid, ketone, aldehyde, इनका Nomenclature नहीं किया तो आगे कुछ भी समझ नहीं आएगा। टोटल 12, 13, 14 फंक्शनल ग्रुप्स हमें पढ़ने, जिसमें 6 फंक्शनल ग्रुप, 6 फंक्शनल ग्रुप्स हम लोगों को टेंथ से पढ़ने। तो सबसे पहले हम लोग इन टेंथ के फंक्शनल ग्रुप्स को रिवाइज करेंगे सबसे पहले इस लेक्चर के अंदर, और फिर अगले लेक्चर से हम लोग बाकी फंक्शनल ग्रुप का Nomenclature और साथ ही साथ एक ही एक ही कंपाउंड में अगर दो फंक्शनल ग्रुप्स एक साथ आ जाएं, क्योंकि टेंथ में एक बारी में एक ही फंक्शनल ग्रुप होता था, लेकिन अगर एक ही कंपाउंड में एक से ज्यादा फंक्शनल ग्रुप्स आ जाएं तो Nomenclature कैसा होगा। फिर बॉन्ड लाइन डायग्राम्स करेंगे और उसके बाद फिर आइसोमेरिज्म पे चलेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस लेक्चर के अंदर टेंथ के जो फंक्शनल ग्रुप्स हैं उनको हम लोग रिवाइज कर रहे हैं। ये बात ध्यान रखिएगा, टेंथ के फंक्शनल ग्रुप्स को हम लोग यहाँ पे रिवाइज कर रहे हैं। चलिए,
Organic compounds क्या होते हैं, अब मेरी बात को थोड़ा ध्यान से सुनना। Organic compounds की दो डेफिनेशन है। पहली वाली डेफिनेशन आपको अभी इसी वक्त समझ में आ जाएगी, बहुत ईजी है, लेकिन दूसरी वाली डेफिनेशन आपको आज समझ में नहीं आएगी। आज समझ में मतलब से मेरा कहने का अगेन मतलब है, मैं बार बार ऐसे बोल रहा हूं, आपको इस चैप्टर के एंड तक आते आते समझ में आ जाएगी जब हम सारे Organic compounds छह के छह पढ़ लेंगे, यानी और आधे घंटे के अंदर और 45 मिनट के अंदर आप सेकेंड वाले डेफिनेशन भी ऑटोमेटिकली समझ लोगे। बट अगर मैं Organic compounds की बात करूं कि Organic compounds क्या होते हैं, तो compounds containing carbon and found in nature, ऐसे कंपाउंड्स जिनमें कार्बन होता है, जिनमें कार्बन पाया जाता है और वो नेचर में मिलते हैं। ऐसे कंपाउंड्स जिनमें कार्बन पाया जाता है और वो नेचर में ही हमें मिलते हैं, उन्हें हम Organic compounds बोलते हैं। बट ये सही डेफिनेशन नहीं है, ये इट इज लाइक एसिड्स की डेफिनेशन हम लोग क्या पढ़ते थे, जो खट्टे होते हैं। अब खट्टे होती है क्या डेफिनेशन हुई, जो ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट करता है, लेकिन बचपन से तो यही बोलते आ रहे थे ना। चलो एक गेम खेलते हैं, कमेंट सेक्शन पर डिफाइन करो एप्पल क्या होता है। है कोई माइका लाल या लाली जो बता दे कि एप्पल क्या होता है, जल्दी बताओ। हाँ जी, एप्पल क्या होता है, एप्पल की डेफिनेशन दे दो। तो आप नहीं दे पाओगे ना, आप बोलोगे जो लाल होता है जिसको खाने से डॉक्टर दूर रहता है, मतलब ऐसे ऐसे, तो वो डेफिनेशन थोड़ी ना है, वो तो प्रॉपर्टी हुई। तो बहुत सारी चीजों की परिभाषा हम उनकी प्रॉपर्टी के हिसाब से देते हैं, क्योंकि कोई डेफिनेशन ही नहीं होती। तो एसिड्स के अभी तक हम ऐसे देते आए थे, लेकिन चैप्टर में पढ़ा एसिड्स वो होते हैं जो पानी में जाने के बाद H प्लस दे देते हैं। ऐसे ही अभी फिलहाल काम चलाने के लिए बात कर रहे हैं कि Organic compounds वो होते हैं जिनमें कार्बन होता है और नेचर में पाए जाते हैं, but actually this is not the definition. Definition is ऐसे जो आपको समझ नहीं आएगी अभी, आधे घंटे 45 मिनट के बाद समझ में आएगी। जो ऐसे कंपाउंड जिनके अंदर या तो क्या हो, या तो वो कौन हो, हाइड्रोकार्बन, या उनके डेरिवेटिव्स हो। अब आपको हाइड्रोकार्बन का मतलब हो सकता है ना पता हो, लेकिन हाइड्रोकार्बन का मतलब आपको 15-20 मिनट बाद समझ में आ जाएगा। तो ऐसे कंपाउंड जो या तो हाइड्रोकार्बन हो या उन्हीं से बने वाले कंपाउंड हो, उन्हें हम लोग कहते हैं Organic compound. ये वाली डेफिनेशन छोड़ दो, इस वाले पे अभी ध्यान दो। ऐसे कंपाउंड जिनमें कार्बन हो और वो नेचर में पाए जाएं, उन्हें हम Organic compound कहते हैं।
बट सारे कंपाउंड जिनमें कार्बन हो और वो नेचर में पाया जाए वो ऑर्गेनिक नहीं होते, इसलिए पहली वाली परिभाषा उतनी ज्यादा फेमस नहीं है। ठीक है जी, चलो अब हमें इस चैप्टर में कितने organic compounds पढ़ने हैं? Mark my words, 11th class में हमें फोर्टीन, 14 organic compounds पढ़ने हैं। 11th क्लास के अंदर 14 organic compounds हमें पढ़ने हैं, बहुत ज्यादा होते हैं ये। 11th क्लास के अंदर हमें 14 organic compounds पढ़ने हैं, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है। लेकिन 10th में हमें सिर्फ 6 organic compounds पढ़ने हैं। टाइप्स ऑफ organic compounds, उन्हीं में डाकू एक नंबर दा, 6 organic compounds. पहला है, ऑब्वियस सी बात है, पहला है हाइड्रोकार्बन्स, जिनको हमें पढ़ना है। ये तो डाकू हैं भाई साहब, ये डाकू हैं, यही हैं सब, बाकी तो इन्हीं से बने हुए हैं, यही हैं सब, बाकी तो इन्हीं से बने हुए हैं। सेकंड हम लोग पढ़ेंगे अल्कोहल्स। माहौल मत बनाना, मुंह में पानी नहीं आना चाहिए बच्चों, क्योंकि ये वो नहीं है जो आप सोच रहे हैं, मतलब वही है लेकिन सिर्फ वही नहीं है। Aldehydes, ketones, halo alkanes and finally carboxylic acids. ये 6 organic compounds हम लोगों को इस चैप्टर में पढ़ने हैं। और मेरे यकीन मानिए हाइड्रोकार्बन में हमें आधा घंटा 45 मिनट लगेंगे, बाकी सब के अंदर 5 मिनट, 5 मिनट, 5 मिनट, 5 मिनट, 5 मिनट में लगेंगे, क्योंकि आप समझ नहीं रहे organic compounds कौन है, जो खुद हाइड्रोकार्बन है या उनके डेरिवेटिव है, जो हाइड्रोकार्बन है या उन्हीं से बने हुए हैं, या उन्हीं से बने हुए हैं। तो जैसे ही आप हाइड्रोकार्बन पढ़ लोगे, जिसमें हमें लगेंगे आधा घंटा 45 मिनट, उसके बाद मेरा यकीन मानिए ऑटोमेटिकली ये 6 के 6 बचे हुए 5, 5 5 मिनट से ऊपर नहीं लगेगा। 5-5 मिनट तो मैं शायद ज्यादा ही बोल रहा हूं, 2 मिनट 3 मिनट से ऊपर नहीं लगेगा और एक कंपाउंड हो जाएगा, फिर हो जाएगा, क्योंकि बाकी सब उन्हीं से बने हुए हैं। और फिर इन 6 organic compounds को पढ़ने के बाद हम लोग नेमिंग करेंगे, और नेमिंग करने के बाद फिर हम लोग चलेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज की तरफ। ठीक है जी, ब्रांच ब्रांच का खेल साथ साथ ही निपटा देंगे। ठीक है जी, डन है। 6 organic compounds हम लोगों को पढ़ने हैं। चलिए भाई, तो फाइनली आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हाइड्रोकार्बन्स के बारे में। ये 6 organic compounds तो हमें इस चैप्टर में पढ़ने ही हैं। अब हम बात करेंगे हाइड्रोकार्बन्स के बारे में। हाइड्रोकार्बन्स क्या हैं, इनको समझते ही बाकी मैंने बताया आपको, organic compounds को समझने में बिल्कुल भी मुश्किलें आपको नहीं होने वाली हैं। अब हाइड्रोकार्बन्स कौन से organic compounds होते हैं? तो ऐसे organic compound जिनके अंदर आपको सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन मिलेगा और कुछ भी नहीं मिलेगा। दुनिया में 120, 122, 118 जितने भी कह लो उतने एलिमेंट्स हैं, लेकिन पॉइंट ये है कि हाइड्रोकार्बन्स ऐसे ऑर्गेनिक compounds होंगे जिनमें आपको सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन ही मिलेगा। सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन अगर किसी कंपाउंड में है तो उसे हाइड्रोकार्बन कहा जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे, एग्जाम्पल के तौर पे जैसे कि सी एच फोर, अभी आप फिलहाल शायद इन्हें नहीं जानते होंगे लेकिन जान जाएंगे, C two H six, C five H ten, ये सारे के सारे हाइड्रोकार्बन्स हैं। कैसे पता लग रहा है हाइड्रोकार्बन्स है? क्योंकि इनके अंदर सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन है, आप देख सकते हैं, और तीसरा कोई भी एलिमेंट आपको इनके अंदर नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ कार्बन मिलेगा और हाइड्रोजन मिलेगा और तीसरा कोई एलिमेंट नहीं मिलेगा। तो ऐसे ऑर्गेनिक compounds को हम लोग हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं। अब हाइड्रोकार्बन्स जो हैं वो मेजरली दो टाइप के होते हैं, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड। अब सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स कौन से होते हैं? ऐसे हाइड्रोकार्बन जिनमें कार्बन कार्बन के बीच में आपको सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड मिलेगा। ऐसे हाइड्रोकार्बन्स जिनमें कार्बन कार्बन में आपको सिंगल कोवेलेंट मिले। जैसे कि हमारे पास मान लो ये दो कार्बन है, अब इस दो कार्बन के अंदर हमें आप देख सकते हो कि कार्बन और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड ही मिल रहा है, बाकी तो एच लगेंगे ही। कार्बन की वैलेंसी फोर होती है, उसको सेटिस्फाई करने के लिए एच तो आएंगे ही। लेकिन अगर हम ऐसे बात करें कि कार्बन और कार्बन के बीच में कितने बॉन्ड है तो आंसर है सिंगल है। ऐसे को हम लोग सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कहते हैं। अगर मैं आपको यहाँ पे एक और एग्जांपल दूं, जैसे कि ये है, मान लो अभी मैंने एच नहीं लगाया, लेकिन एच लगाने से पहले ही पता हो कार्बन कार्बन में सिर्फ सिंगल सिंगल बॉन्ड है, तो उसे हम बोल देंगे सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। अब जैसे कि इसका एक बॉन्ड पूरा हुआ है तो भैया चार वैलेंसी पूरी करने के लिए इसके पास तीन और हाइड्रोजन आएंगे, सिंपल है। इसके भी दो बॉन्ड पूरे हुए हैं तो दो और हाइड्रोजन आ जाएंगे, इसके भी दो बॉन्ड पूरे हुए हैं तो दो और हाइड्रोजन आ जाएंगे। तो कुल मिला के कहने का मतलब है कि ऐसे हाइड्रोकार्बन जिनमें कार्बन कार्बन के बीच में आपको सिंगल बॉन्ड मिलेगा उन्हें कहा जाएगा सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, ठीक है जी। अब जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं उनको एल्केन्स भी कहा जाता है। अभी हम इनके जब नामकरण सीखेंगे तो हम इन्हें एल्केन्स ही कहेंगे, लेकिन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स को एल्केन भी कहा जाता है। एक बात और ध्यान रखिएगा, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स का एक जनरल फॉर्मूला होता है जो कि होता है C N H two N plus two. इसका मतलब है इनके पास जितने भी कार्बन होंगे उसके दुगने से दो ज्यादा हाइड्रोजन होंगे। इनके पास जितने भी कार्बन होंगे उसके <clears throat> दुगने से <coughs> सॉरी उनके दुगने से दो ज्यादा हमारे पास क्या होंगे, हाइड्रोजन। तो आओ चेक कर लेते हैं, जैसे इसके पास दो कार्बन है तो दो का दुगना हुआ चार, चार और दो छह, तो आप गिन सकते हैं इनके पास छह हाइड्रोजन आपको मिलेंगे। यहाँ पे देखो तो कार्बन हमारे पास चार है, चार दूनी आठ, आठ और दो दस आपको हाइड्रोजन मिलेंगे। तो कुल मिला के कहने का मतलब है ऐसे हाइड्रोकार्बन्स जिनमें सिंगल सिंगल बॉन्ड होता है उनको सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं, उनको एल्केन्स भी कहते हैं, और उनका जनरल फॉर्मूला हमारे पास C N H two N plus two हमेशा रहता है, यानी इनके पास जितने भी हाइड्रोजन और जितने भी कार्बन होंगे उसके दुगने से दो ज्यादा हाइड्रोजन होंगे। जैसे कि यहाँ, यहाँ चेक करते हैं, अब एक दो तीन चार कार्बन है, अब चार दूनी आठ, आठ और दो दस हाइड्रोजन आपको यहाँ पे मिलेंगे जो कि मिल भी रहे हैं, ठीक है ना। तो इन्हें बोलते हैं सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। फिर आते हैं अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। इनमें कार्बन कार्बन के बीच में डबल या फिर ट्रिपल कोवलेंट बॉन्ड भी हो सकता है। हम ये बात कर चुके हैं कि दो एटम्स के बीच में चार कोवलेंट बॉन्ड नहीं हो सकते हैं, लेकिन डबल और ट्रिपल जरूर हो सकता है। तो अगर कार्बन कार्बन के बीच में डबल या कार्बन कार्बन के बीच में अगर ट्रिपल कोवलेंट बॉन्ड हुआ तो पहली बात तो उन्हें अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कहा जाएगा। इसमें से एल्कीन्स बोला जाएगा जब डबल बॉन्ड होगा, और एल्काइंस बोला जाएगा जब ट्रिपल बॉन्ड होगा, और एल्काइंस बोला जाएगा जब ट्रिपल बॉन्ड होगा, है ना। मैं आपको दोनों के एग्जाम्पल दे रहा हूं। पहले मैं आपको डबल बॉन्ड यानी कि एल्कीन्स के एग्जाम्पल दे रहा हूं। जैसे कि कार्बन है और कार्बन है, उसके बीच में डबल बॉन्ड आ गया। अब कार्बन को टोटल ओवरऑल चार बॉन्ड बनाने होते हैं, लेकिन उसने भी दो बॉन्ड बना रखे हैं, तो दो दो और हाइड्रोजन लग जाएंगे। हाइड्रोजन जितने कम हमारे पास बॉन्ड है उतने हाइड्रोजन यहाँ पर लग जाएंगे, क्योंकि हाइड्रोकार्बन है तो कार्बन के साथ हाइड्रोजन ही लगे होंगे। अगर मैं इसी का आपको एक और एग्जांपल दे दूं भाई, जैसे कि यहाँ पे डबल बॉन्ड आ गया तो अब यहाँ पे दो बॉन्ड हो गए तो दो और हाइड्रोजन आ जाएंगे। यहाँ पे देखो दो और एक तीन हो गए तो एक और हाइड्रोजन आ जाएगा। यहाँ दो बॉन्ड हुए हैं तो दो, क्योंकि टोटल चार बॉन्ड हमें करना है, ये बस आपको ध्यान रखना है। तो ये दोनों एग्जाम्पल अनसैचुरेटेड के ही हैं, लेकिन उसी में एल्कीन्स के भी हैं। और ऐसे अगर मैं आपको यहाँ पे एल्काइंस के एग्जाम्पल दे दूं तो कार्बन और कार्बन में यहाँ पे अगर ट्रिपल बॉन्ड हो गया तो फिर तीन बॉन्ड कार्बन के पूरे हो गए, तो एक बॉन्ड हमारे पास यहाँ पे और आ जाएगा, एक बॉन्ड हमारे पास यहाँ पे और आ जाएगा, है ना। ऐसे ही अगर मैं बोलूँ एक दो तीन चार पाँच छः आ गए। अब मान लो कहीं पे भी किसी भी एक जगह, मान लो यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड लग गया, कहीं पे भी ट्रिपल बॉन्ड लगा हो सकता है, इसका एक बॉन्ड पूरा हो गया तो तीन और हाइड्रोजन यहाँ पे आ जाएंगे। इसके तीन चार बॉन्ड हो गए तो एक भी हाइड्रोजन, इसके भी चार हो गए तो एक भी नहीं, इसके यहाँ पे दो हाइड्रोजन आ जाएंगे, इसके यहाँ पे दो हाइड्रोजन आ जाएंगे और इसके यहाँ पे तीन हाइड्रोजन आ जाएंगे। तो कुल मिला के कहने का मतलब यह है कि अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में भी एल्कीन्स और एल्काइंस दो प्रकार के अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स रहते हैं। अब जैसे कि एल्केन्स में यानी कि सिंगल बॉन्ड वालों का जनरल फॉर्मूला था C N H two N plus two, ऐसे ही एल्कीन और एल्काइन का भी जनरल फॉर्मूला रहता है। क्या जनरल फॉर्मूला रहता है, आओ जरा चेक करें। तो इनका जनरल फॉर्मूला रहता है C N H two N, that's it. और इनका जनरल फॉर्मूला रहता है C N H two N minus two, इनका जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N, इनका जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N minus two. यानी एल्केन्स में यानी सैचुरेटेड में हाइड्रोजन डबल से दो ज्यादा थे, इसमें डबल होंगे और इसमें डबल से दो कम होंगे। लेकिन ध्यान रखना ये जनरल फॉर्मूला टेंथ तक वैलिड है, क्योंकि 11th में या और हायर क्लासेस में आप क्या देखोगे कि एक ही चेन के अंदर आपको एक से ज़्यादा डबल और ट्रिपल बॉन्ड भी मिल सकते हैं, तो ये जनरल फॉर्मूला वैलिड नहीं रहेगा। ये दोनों जनरल फॉर्मूला कब वैलिड है? जब एक चेन में एक ही जगह पर डबल बॉन्ड है। अगर इधर भी डबल आ गया, इधर भी डबल आ गया, जो टेंथ में नहीं होने वाला है सीबीएसई बोर्ड के हिसाब से, तो ये जनरल फॉर्मूला लगेगा। ऐसे ही अगर यहाँ पे एक ट्रिपल बॉन्ड आ गया है तो ये वाला जनरल फॉर्मूला आपको लगाना है। आओ चेक करते हैं दोनों जनरल फॉर्मूले सही हैं भी कि नहीं। जैसे कि ये कह रहा है कि जितने भी कार्बन होंगे उसके दुगने हाइड्रोजन होंगे। आओ चेक करें यहाँ पे कार्बन कितने हैं, दो, तो दो का दुगना हो गया चार, तो चार हाइड्रोजन होने चाहिए जो कि है भी। ऐसे यहाँ पे एक दो तीन चार, चार का दुगना आठ, आप गिन सकते हैं आठ हाइड्रोजन होंगे ही होंगे, होने ही चाहिए, उसके बगैर कैसे काम चलेगा। यहाँ पे जितने भी कार्बन है उसके दुगने से दो कम हाइड्रोजन है। जैसे यहाँ पे दो कार्बन है तो दो का दुगना कितना हो गया चार, चार में से दो गए, दो आ गए हाइड्रोजन। ऐसे एक दो तीन चार पाँच छः, छः दूनी बारह, बारह में से दो गए, दस हाइड्रोजन यहाँ पे होने चाहिए। आप देख सकते हैं कि दस हाइड्रोजन है भी। तो ऐसे, अ, हाइड्रोकार्बन जिनमें डबल या ट्रिपल हो उन्हें अनसैचुरेटेड कहेंगे। डबल वालों को हम लोग कह देंगे एल्कीन और ट्रिपल वालों को हम लोग कह देंगे एल्काइन। कूल है, डन है, चार हो नहीं सकते, ये बात हो चुकी है पक्का। अब अगर हम लोग बात करें IUPAC naming of hydrocarbons, hydrocarbons की आईयूपीएसी नेमिंग की हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। IUPAC stands for International Union of Pure and Applied Chemistry. International Union of Pure and Applied Chemistry एक ब्रांच होती है केमिस्ट्री की, एक डिवीजन होता है जो नॉमेनक्लेचर या इन सब पे डील करता है, ठीक है ना। यही डिसाइड करता है कि किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड का नामकरण कैसे होगा। अब किसी भी आईयूपीएसी नेम में दो पार्ट होते हैं, एक होता है प्रीफिक्स, प्रीफिक्स डिसाइड होता है नंबर ऑफ कार्बन से, प्रीफिक्स डिसाइड होता है नंबर ऑफ कार्बन से, है ना। कैसे, आओ, अगर नंबर ऑफ कार्बन एक है, दो है, तीन है, चार है, पाँच है, छः है, सात है, आठ है, नौ है और दस है, तो हमारे पास एक प्रीफिक्स लगता है। क्या, जैसे एक कार्बन है तो आपको नाम के आगे मिथ लगाना है, दो है तो आपको इथ लगाना है, तीन है तो आपको प्रॉप लगाना है, चार है तो आपको ब्यूट लगाना है, पाँच है तो आपको पेंट लगाना है, छः है तो आपको हेक्स लगाना है, सात है तो आपको हेप्ट लगाना है, आठ है तो आपको ऑक्ट लगाना है, नौ है तो आपको नॉन लगाना है और दस है तो आपको डेक लगाना है। ये आपके नामकरण प्रीफिक्स यानी नाम के आगे क्या आना है, ये नंबर ऑफ कार्बन डिसाइड करेंगे। अभी भी नहीं समझ में आया तो अभी आपको समझ में आ जाएगा। अब आता है नाम के पीछे यानी कि सफिक्स क्या लगाना है। अब सफिक्स जो है वो कौन डिसाइड करता है, तो सफिक्स डिसाइड होता है कि आपका फंक्शनल ग्रुप कौन सा है, मतलब आप एल्केन है, एल्कीन है या एल्काइन है। यानी कि आपके पास कार्बन कार्बन में सिंगल सिंगल बॉन्ड है तो मैंने बताया एल्केन है, डबल है तो एल्कीन और ट्रिपल है तो एल्काइन है। तो अगर आप एल्केन हैं तो नाम के पीछे यानी सफिक्स आपको लगाना होगा एन। अब इसका मतलब समझ में आएगा। अगर आप एल्कीन हैं तो नाम के पीछे आपको लगाना होगा इन, और ऐसे ही अगर आप एल्काइन हैं तो नाम के पीछे आपको लगाना होगा आइन। अब इसका मतलब क्या समझते हैं, मान लो यहीं से शुरू कर लेते हैं। आपको बोल रखा है सी थ्री एच एट, तो सबसे पहले तो आपने ये देखना है कि कितने कार्बन है। तो आप देख सकते हैं कि इसके पास तीन कार्बन है। तीन कार्बन का मतलब हमने आपको बताया है प्रॉप है, तो ये हो गया प्रॉप, ठीक है जी। अब ये एल्केन है, एल्कीन है, एल्काइन है, तो जनरल फॉर्मूला के हिसाब से इसमें दुगने से दो हाइड्रोजन ज्यादा है, three into two six, six plus two eight, तो दुगने से दो हाइड्रोजन ज्यादा है, तो इसका मतलब ये हो गया एक एल्केन, तो इसका नाम हो गया प्रोपेन। कितना सिंपल है देखो, एल्केन है तो इसलिए हमने नाम के पीछे लगा दिया एन, और तीन कार्बन है तो नाम के आगे लगा दिया प्रॉप, तो नाम हो गया प्रोपेन, ठीक है जी। ऐसे ही अगर बात करें तो सी फाइव एच ट्वेल्व आ गया। अब ये आप मुझे सबसे पहले बताओ ये कौन है भाई, एल्केन है, एल्कीन है या एल्काइन है? तो आंसर है इसमें दुगने से दो ज्यादा क्या है हाइड्रोजन। कैसे भाई, पांच कार्बन है, पांच का दुगना दस हो गया और दस से दो ज्यादा, तो ये एल्केन हो गया। पांच कार्बन का मतलब हो गया पेंट। अब ये एल्केन है तो सब में सिंगल बॉन्ड, तो नाम आ गया पेंटेन, है ना भाई। तो इस तरीके से नामकरण हो जाएगा, ठीक है जी। ऐसे अगर मैं बात करूं मान लो सी सेवन एच फोर्टीन की, तो इसमें जो हाइड्रोजन है वो एग्जैक्टली डबल है, और जब हाइड्रोजन डबल हो तो उसको हम नहीं बताया, उसे हम एल्कीन कहेंगे। तो सात कार्बन के लिए वी यूज हेप्ट। अब ये एल्कीन है तो नाम के पीछे आ जाएगा ईन, तो नाम हो जाएगा इसका हेप्ट ईन, नाम हो जाएगा इसका हेप्ट ईन। ऐसे ही मान लो सी फाइव एच या सी फाइव तो कर लिया, आओ <clears throat> कुछ और लेते हैं। मान लो आया हमारे पास सी टू एच टू, ठीक है जी। पहली बात तो दो कार्बन है तो इसको हम बोल देंगे एथ, ठीक बात। अब हाइड्रोजन जो है वो दुगने से दो कम है, दो का दुगना चार, चार से भी दो कम है दो, तो ये एल्काइन है, तो नाम हो गया इथाइन, ठीक है जी। एक आखिरी करें अगर सी फाइव एच टेन, तो पांच कार्बन है तो पेंट हो गया। अब सब में देखा जाए तो फॉर्मूला है सी फाइव एच टेन मतलब कि हाइड्रोजन कार्बन से दुगने हैं। अब अगर हाइड्रोजन कार्बन से दुगने हैं तो नाम के पीछे ईन आ जाएगा, यानी कि एल्कीन आ जाएगा, तो नाम हो जाएगा पेंटीन। सिंपल है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है भाई, ठीक है। तो इसके नामकरण जो है वो करेंगे, लेकिन जब आपको ये एक्सपैंडेड स्ट्रक्चर दे रखा होगा, मतलब कि स्ट्रक्चर को खोल के दे रखा होगा, तो आपको डबल बॉन्ड की पोजीशन वगैरह भी मेंशन करनी पड़ेगी। यानी कि मान लो C H three C H double bond C H C H two C H two और सी एच थ्री। अब जैसे आपको ये कंपाउंड दे रखा है, ठीक है, अब इसमें एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन है, तो अगर ये ऐसे लिखा होता सी सिक्स एच ट्वेल्व तो इसका नाम हम हेक्सीन लिख देते हैं, लेकिन अब हमें यहाँ पे साफ दिख रहा है कि डबल बॉन्ड की पोजीशन कहाँ है, तो हमें पोजीशन भी दिखानी है। पोजीशन कैसे दिखानी है, आपको अपनी चेन को नंबर करना है, इस तरीके से नंबर करना है कि डबल बॉन्ड को छोटे से छोटा नंबर मिले। जैसे कि अगर मैं यहाँ से नंबर करूंगा तो इसको one two three four five six, तो पहला कार्बन जिस पर डबल बॉन्ड आया वो टू है, तो यानी डबल बॉन्ड की पोजीशन टू हो जाएगी। लेकिन अगर मैं यहाँ से नंबर करूंगा तो वन टू थ्री फोर मिलेगा, तो छोटा नंबर यहाँ से मिल रहा है तो हमने नंबर ऐसे किया। छः कार्बन है तो हेक्स आ गया। अब टू पे आप देख सकते हैं डबल बॉन्ड है, तो इसका नाम हो जाएगा हेक्स टू ईन। इसका नाम हो जाएगा हेक्स टू ईन। क्यों हो जाएगा इसका नाम हेक्स टू ईन? क्योंकि इसमें जो ईन है यानी डबल बॉन्ड है वो सेकंड पे लगा हुआ है। नाम और नंबर के बीच में हमेशा एक डैश आता है। नहीं समझ में आया तो आओ एक और एग्जांपल करते हैं। C H three C H two C triple bond C C H two C H three. जैसे कि ये है, इसमें एक दो तीन चार पाँच छः, अच्छा इसमें भी छः ही हो गए, चलो कोई बात नहीं, छः है। छः का मतलब हो गया हेक्स। अब इसमें जो ट्रिपल बॉन्ड है उसकी हमें पोजीशन दिखानी पड़ेगी, तो एक दो तीन ऐसे जाऊंगा तीन मिलेगा, एक दो ऐसे जाऊंगा तो भी तीन मिलेगा, तो कहीं से भी चले जाओ उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बिकॉज हर जगह जाने से आपको तीन ही मिलेगा। तो हेक्स थ्री पे ट्रिपल बॉन्ड है तो ट्रिपल बॉन्ड को हम लोग बोलते हैं आइन, तो हेक्स थ्री आइन हो जाएगा। क्या एक चेन में एक से ज़्यादा डबल, एक से ज़्यादा ट्रिपल बॉन्ड भी हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं, बट आपको बनाने नहीं है, मतलब टेंथ के सिलेबस में नहीं है वो। एक से ज़्यादा क्यों नहीं हो सकते? बिल्कुल हो सकते हैं, लेकिन हमारी टेंथ क्लास के सिलेबस में वो नहीं है, ठीक है ना, ऐसा हो जाएगा। ठीक है, एक और करते हैं आखिरी, जैसे कि यहाँ पे आ गया double bond C H two, C H three C H two C H double bond C H two C H two C H two C H three. यहाँ पे एक गलती है मैंने, अगर आपने पहचाना हो तो यहाँ पे एक ही एच आएगा, ठीक है जी। अब इसका नामकरण करेंगे तो पहले होता है एक दो तीन चार पाँच छः सात हैं, सात का मतलब क्या हो गया हेप्ट।
अब ये डबल बॉन्ड कहाँ लगा हुआ है देखो तो एक दो तीन पे, या फिर एक दो तीन चार, नहीं तीन पे, तो हेप्ट थ्री इन हो गया। यानी अगर ऐसे करके आपको स्ट्रक्चर दे रखे हैं तो आपको नहीं पता कि वो डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड कहाँ है, तो आप इनका नॉर्मल नाम लिख दोगे। लेकिन अगर उन्होंने आपको ऐसे स्ट्रक्चर दिया कंडेंस, तो आपको उसकी पोजीशन भी लिखनी पड़ेगी। वैसे सीबीएसई के सिलेबस में चांसेस कम है कि ये पोजीशन वाले आएँ, बट फिर भी मैंने ऑन अ सेफर साइड आपको ये करा दिए हैं। डन है। एक में डबल और ट्रिपल दोनों भी हो सकते हैं, लेकिन वो अभी हमारे सिलेबस का हिस्सा नहीं है। बात समझ में आ गई? ठीक है। तो यहाँ पे आ, कुछ होमवर्क मैं आपको दे देता हूँ, ठीक है जी। जैसे कि सी टू एच फोर, इसके सबके नाम ही करना है आपको। C three H eight, C nine H eighteen, C seven H twelve, C ten H twenty two, ठीक है। इन पांच के नामकरण आपको करना है, ठीक है जी। और ये जो पीपीटी है, इसकी पीपीटी आपको टेलीग्राम नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक होगा, टेलीग्राम पे मिलेगी। और हो सकता है इन पांचों के आंसर भी हम टेलीग्राम पे भेज दें या फिर कभी डिस्कस करना, ज़्यादा मुश्किल तो ये है नहीं, लेकिन नीचे टेलीग्राम का लिंक होगा, उस पर आपको पीपीटी वगैरह मिलेगी, ठीक है जी। डन है। तो ये तो बात हुई कि हाइड्रोकार्बन्स की नेमिंग कैसे करते हैं। अब बात आती है ब्रांच्ड हाइड्रोकार्बन्स की। तो हमारे पास हाइड्रोकार्बन्स जो होते हैं वो ब्रांच्ड फॉर्म में भी हो सकते हैं। अब अगर हाइड्रोकार्बन्स हमारे पास ब्रांच्ड फॉर्म में हुए तो फिर कैसे काम करना है। हाइड्रोकार्बन्स ही अगर हमारे पास ब्रांच्ड फॉर्म में आते हैं, ब्रांच मतलब इसका ब्रांच का मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो ब्रांच का मतलब समझते हैं। C H three, C H two, C H, C H two, C H three और यहाँ पे मान लो सी एच थ्री लगा हुआ है। अब अगर आप इस कंपाउंड को देखें तो ये कंपाउंड में मैं आपको बोलूं कि लॉन्गेस्ट चेन चुनो, एक चेन बनाओ जिसमें सारे कार्बन आ जाएं। तो अगर आप ये वाली चेन लेते हो तो ये वाली चेन अगर आप लेते हो तो ये वाला कार्बन बाहर रह जाएगा, ये वाला है ना, one two three four five carbon की चेन लेते हो तो ये वाला बाहर रह जाएगा। अगर आप वन टू थ्री फोर इनकी चेन लेते हो तो ये वाला बाहर रह जाएगा। मतलब कोई भी चेन ले लो, चेन मतलब कॉन्टिन्यूस नंबर ऑफ कार्बन्स ले लो, आपके नंबर ऑफ कार्बन्स जितने मर्जी की चेन ले लो, ये बात ध्यान रखना कि नंबर ऑफ कार्बन अगर बाहर रह रहा है तो ऐसे हाइड्रोकार्बन को हम लोग ब्रांच्ड हाइड्रोकार्बन बोलते हैं, जिसमें मैं जितने भी कोशिश कर लूँ सारे हाइड्रोकार्बन्स मैं चेन के अंदर नहीं ले पाऊंगा, कुछ ना कुछ हाइड्रोकार्बन चेन के बाहर रह ही जाएंगे। ऐसे केस में हम उस हाइड्रोकार्बन को ब्रांच्ड हाइड्रोकार्बन कहते हैं। अब ब्रांच्ड हाइड्रोकार्बन की नेमिंग कैसे करते हैं, इसके कुछ रूल्स होते हैं। सबसे पहला होता है सेलेक्ट लॉन्गेस्ट चेन, आपको लॉन्गेस्ट चेन चुननी है, वो कैसे चुनते हैं बता रहा हूँ। इसके बाद जो भी कार्बन चेन के बाहर रह जाएंगे उनको आप एल्काइल ग्रुप्स कहोगे। जो भी कार्बन चेन के बाहर रह जाएंगे उनको आप एल्काइल ग्रुप्स कहोगे। जैसे कि एक कार्बन है तो मिथाइल बोल दोगे, अभी नाम कराऊंगा समझ जाओगे, दो है तो इथाइल बोल दोगे, तीन है तो प्रोपाइल बोल दोगे। इसके बाद आपको अपनी चेन को इस तरीके से नंबर करना है कि आपके जो एल्काइल ग्रुप्स हैं उनको छोटे से छोटा नंबर मिले। आपको अपनी चेन को इस तरीके से नंबर देना है कि जो एल्काइल ग्रुप्स हैं उनको छोटे से छोटा, स्मॉलेस्ट से स्मॉलेस्ट नंबर मिलना चाहिए। और इसके बाद लिखा हुआ है आपको एल्काइल ग्रुप का नाम हमेशा अपनी मेन चेन से पहले लिखना है। ये तो इतिहास गवाह है कि जब ये चार कानून पढ़ाए जाते हैं तो बच्चा बिल्कुल भी नहीं समझ पाता कि ये क्या है, लेकिन जब इसके ऊपर क्वेश्चंस और एग्जाम्पल कराए जाएंगे ना, आप समझ जाओगे कि ये क्या बात हो रही है यहाँ पे। ठीक है जी, चलो आओ शुरुआत करते हैं। जैसे सबसे पहले बहुत ही सिंपल से एग्जाम्पल से शुरुआत करें, जैसे कि ये, अब जैसे कि ये एक ब्रांच हाइड्रोकार्बन है, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप है कि आपको अपनी लॉन्गेस्ट चेन जो है वो सेलेक्ट कर लेनी है और डब्बे में डाल लेनी है। जैसे कि वन टू थ्री कार्बन या फिर वन टू थ्री या फिर वन टू थ्री। अब कहीं से भी मैं लॉन्गेस्ट चेन लूँ, तीन कार्बन की मिल रही है, तो जब भी आपको लॉन्गेस्ट चेन टेढ़े और सीधे में भी बराबर ही मिल रही हो, हमेशा सीधा ही जाना है। मतलब क्या है समझाता हूँ। ये हमने हमारी लॉन्गेस्ट चेन चुन ली है, ये हमने हमारी लॉन्गेस्ट चेन चुन ली। अब जो चेन के बाहर आ गया है वो हमारे लिए एल्काइल ग्रुप हो गया है। तो पहला पॉइंट आपने क्या बोला था, सेलेक्ट द लॉन्गेस्ट चेन चुन ली। दूसरा पॉइंट क्या था, जो भी कार्बन चेन के बाहर आएंगे वो हमारे लिए एल्काइल ग्रुप हो जाएंगे, इथाइल, मिथाइल, प्रोपाइल, ठीक है। उसके बाद आपको अब चेन को इस तरीके से नंबर करना है कि इन एल्काइल ग्रुप्स को छोटे से छोटा नंबर मिले। तो अगर मैं इसको वन टू थ्री दूंगा तो ये टू पे आएगा, मैं वन टू थ्री दूंगा तो भी टू पे आएगा। तो आंसर है मैं इसे कहीं से भी नामकरण कर दूं, इस एल्काइल ग्रुप को टू पे ही नंबर मिलने वाला है, ठीक है जी। उसके बाद लास्ट पॉइंट लिखा हुआ था कि आपको अब नामकरण लिखते वक्त एल्काइल ग्रुप का नाम पहले लिखना है और मेन चेन का बाद में। अब यहाँ पे क्योंकि एक कार्बन है तो एक कार्बन जब चेन के बाहर आएगा उसको हम बोलेंगे मिथाइल। क्या बोलेंगे, मिथाइल। अब ये टू पे बैठा हुआ है तो नामकरण कैसे होगा देखना, टू, टू पे बैठा हुआ है मिथाइल, टू पे बैठा हुआ है मिथाइल। कितने कार्बन है, तीन कार्बन की मेन चेन है तो प्रॉप, सिंगल बॉन्ड ही है तो एन, तो नाम हो गया टू मिथाइल प्रोपेन। दोबारा बोल रहा हूं, टू पे बैठा हुआ है मिथाइल, है ना, जो भी चेन के बाहर आएंगे वो एल्काइल ग्रुप है। एक कार्बन बाहर आया तो मिथाइल, दो आए तो इथाइल, तीन आए तो प्रोपाइल, चार आए तो ब्यूटाइल, चार वैसे तीन चार वैसे आएंगे नहीं, बट अगर एक आया तो मिथाइल। अब वो मिथाइल कहाँ बैठा हुआ है, टू पे, तो टू मिथाइल प्रोपेन। अरे अभी और कर रहे हैं यार, घबराओ मत। जैसे कि मान लो C H three, C H two, C H, C H two, C H two, C H three, और यहाँ पे मान लो सी एच थ्री आ गया। तो सबसे पहला काम क्या आपका, सेलेक्ट द लॉन्गेस्ट चेन। तो आपको लॉन्गेस्ट चेन चुन लेनी है। तो ये आपकी लॉन्गेस्ट चेन हो गई, ये आपकी लॉन्गेस्ट चेन हो गई, है ना। आप चेक कर लो, इससे बड़ी चेन तो कहीं आपको मिलेगी नहीं। अब इस लॉन्गेस्ट चेन में ये हमारे पास वन है, टू है, थ्री है, वन टू थ्री फोर या वन टू थ्री, तो आंसर अगर मैं इसको यहाँ से नंबर दूंगा तो वन टू थ्री मिलेगा, यहाँ से दूंगा तो वन टू थ्री फोर मिलेगा, तो ऑब्वियसली थ्री दूंगा। अब इसका नाम पहले आएगा तो थ्री, ये एक कार्बन बाहर, एक कार्बन को हम लोग बोलेंगे मिथाइल, तो नाम हो गया थ्री मिथाइल। छः कार्बन है तो हेक्स, सब में सिंगल बॉन्ड है तो एन, तो नाम हो गया थ्री मिथाइल हेक्सेन, नाम हो गया थ्री मिथाइल हेक्सेन। समझ गए? नहीं समझे तो आओ जी और एग्जांपल लेते हैं, जब तक समझ नहीं आएगा समझाते रहेंगे। C H three, C H two, C H, C H two, C H three, C H two, C H three. अब सबसे पहला काम लॉन्गेस्ट चेन चुनना है, तो एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच या एक दो तीन चार पाँच। तो आंसर है कहीं से भी जाओ आपको जो लॉन्गेस्ट चेन मिलेगी वो पाँच कार्बन की मिलेगी। तो जब हर जगह से पाँच की मिलेगी तो फिर टेढ़ा क्यों जाना, सीधा जाएंगे। अब बताओ चेन के बाहर हमें कितने कार्बन मिल रहे हैं, अब बताओ चेन के बाहर हमें कितने कार्बन मिल रहे हैं। तो आंसर है चेन के बाहर हमें दो कार्बन लगातार मिल रहे हैं। अब जब भी चेन के बाहर हमें दो कार्बन मिलेंगे उन्हें हम क्या बोलेंगे, एल्काइल ग्रुप्स। क्या बोलेंगे, एल्काइल। एक कार्बन है तो मिथाइल, दो है तो इथाइल। तो यहाँ पे दो कार्बन बाहर है तो इथाइल। अब बात आई नंबरिंग की, तो वन टू थ्री या वन टू थ्री, तो आंसर है one two three four five, कहीं से भी दे लो थ्री ही आना है। और चेन के बाहर पहले एक कार्बन था तो आपने मिथाइल यूज किया था, अब दो कार्बन है, दो कार्बन है तो थ्री पे कौन आ गया हमारे पास, इथाइल। तीन पे कौन आ गया हमारे पास, इथाइल। पांच कार्बन की चेन है तो आ गया पेंट, सब में सिंगल बॉन्ड है तो एन, तो नाम आ गया थ्री इथाइल पेंटेन, नाम आ गया थ्री इथाइल पेंटेन, नाम आ गया थ्री इथाइल पेंटेन। डन है, आसान है यार। बोलो क्या दो मिथाइल भी बाहर आ सकते हैं? हाँ, क्यों नहीं आ सकते, आओ जरा समझे। ये वाला थोड़ा ध्यान से देखना है आपको, ये वाला थोड़ा ध्यान से देखना है। अब जैसे कि ये कंपाउंड है, अब इसमें आप लॉन्गेस्ट चेन चुन लो, मतलब आप पूरा दिमाग लगा लो तो भी लॉन्गेस्ट चेन यही वाली ही आएगी, ठीक है जी। अब चेन के बाहर आप देख सकते हैं, सॉरी चेन के बाहर आप देख सकते हैं कि हमें दो कार्बन मिल रहे हैं। अब आप मुझे बताओ ये दो कार्बन ऊपर वाले की तरह एक साथ बाहर हैं या अलग अलग हैं? तो आंसर है अलग अलग हैं। अगर वो एक ही चेन की फॉर्म में बाहर होते तो इसको हम लोग बोल देते इथाइल, लेकिन अगर दो कार्बन अलग अलग हैं तो यहाँ पे दो मिथाइल हैं, दो अलग अलग मिथाइल हैं। अब जब भी दो अलग अलग मिथाइल आएंगे तो उनको ऐसे डाई मिथाइल करके लिखना है। जैसे पहली बात तो नंबर दे देते हैं वन टू थ्री फोर। अब ये टू पे मिथाइल है, टू पे ही मिथाइल है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा? टू कॉमा टू। इसका नाम हो जाएगा टू कॉमा टू। क्यों? क्योंकि दोनों मिथाइल टू टू पे बैठे हुए हैं और दोनों की पोजीशन लिखनी है और दोनों की पोजीशन के बीच में कॉमा आएगा। जैसे नाम और नंबर के बीच में हमेशा डैश आ रहा है, ऐसी दो नंबर के बीच में हमेशा कॉमा आएगा। तो टू कॉमा टू, ये दोनों के दोनों मिथाइल हैं, तो two comma two di methyl, two comma two di methyl, क्योंकि दो मिथाइल हैं। इसको हम इथाइल नहीं बोल सकते, इथाइल इसलिए नहीं बोल सकते क्योंकि ये इथाइल है ही नहीं। इथाइल का मतलब क्या होता है? जब दो कार्बन एक साथ बैठे जैसे ऊपर बैठे हुए थे, तो इसका नाम क्या हो जाएगा? टू टू डाई मिथाइल, और एक दो तीन चार कार्बन है, चार कार्बन है तो ब्यूटेन इसका नामकरण हो जाएगा। डन है, आसान है यार, कुछ भी नहीं है। ठीक है, आओ तो एक और कराता हूँ, फिर तीन होमवर्क दे दूंगा। C H three, C H two, C H, C H, C H two, C H three. चलो ऐसा करो, ऐसा करो, करो इसको, लो तीस सेकेंड और जल्दी से करो, निपटाओ। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है, कमेंट सेक्शन पे आंसर जरूर लिखोगे। टाइम स्टैम्प देख लो कितना मिनट हो रहा है वीडियो में, उसके हिसाब से आंसर लिखो। मैं अगले क्लास में नाम पढ़ूंगा बच्चों के जिन्होंने आंसर दिए। जल्दी से टाइम स्टैम्प बता दो क्या है, जल्दी से, और आंसर लिख दो खटाक से। ठीक है, I hope कर लिया हो। सबसे पहला स्टेप क्या होता है? Select the longest chain. Longest chain चुन लो, एक दो तीन चार पाँच छः। सबसे पहला काम है लॉन्गेस्ट चेन, तो लॉन्गेस्ट चेन चुन ली भाई, ये रही लॉन्गेस्ट चेन चुन ली। ओके, अब ये दोनों तो बाहर आ गए, वो एल्काइल ग्रुप है। अब क्या ये दोनों कार्बन एक साथ बाहर हैं, अलग अलग बाहर हैं? तो आप साफ देख सकते हो कि अलग अलग बाहर हैं। अब अगर ये अलग अलग बाहर हैं, ये ब्लर हो रही है क्या वीडियो बीच बीच में यार, एक सेकेंड, हाँ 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 हाँ, ये ब्लर हो रही है, इसका फोकस मैनुअल करना पड़ेगा। एक सेकेंड, अच्छा हुआ मैंने देख लिया, अब ठीक है, अब नहीं होगी, है ना, अच्छा हुआ देख लिया भाई मैंने, हाँ तुम्हारे भाई ने देख लिया टाइम पे। चलो पता नहीं बीच में कितनी बार हुई होगी, सॉरी यार उसके लिए। चलो बताओ, एक दो तीन चार। अब आप बताओ मुझे कि ये कार्बन कहाँ कहाँ पे बाहर हैं। तो आंसर है दो कार्बन लगातार बाहर हैं या अलग अलग बाहर है? तो आंसर है अलग अलग। लगातार बाहर का मतलब ऐसा होता है तो वो इथाइल होएगा। बार बार बोल रहा हूँ, कंफ्यूज मत होना। ये दो अलग अलग मिथाइल हैं तो नाम क्या हो जाएगा बोलो? One two three four five six. तो ये थ्री फोर पे आ रहे हैं, यहाँ से करूंगा तो भी थ्री फोर पे आएंगे। तो एक मिथाइल थ्री पे बैठा हुआ है, एक मिथाइल फोर पे, तो काम नाम हो गया थ्री फोर dimethyl, three four dimethyl, छः कार्बन है तो छः कार्बन के लिए वी शुड यूज हेक्सेन, तो थ्री फोर डाईमिथाइल हेक्सेन इसका नाम आ जाएगा। डन, ठीक है जी। होमवर्क देते हैं, होमवर्क देते हैं। सी एच थ्री, इसका आंसर मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा, पर कर लेना पहले, कुछ समय बाद दूंगा ताकि कुछ बच्चे कर लें पहले, ठीक है जी। C H three, C H two, C H two, C H, C H three, C H two, C H three. यहाँ पे आपको लॉन्गेस्ट चेन ध्यान से देखनी है, हिंट दे देता हूँ, लॉन्गेस्ट चेन टेढ़ी होगी इस बारी, ठीक है। एक और होमवर्क दे देता हूँ, C H three, C H two, दो इथाइल वाले दे देते हैं। अब अगर दो इथाइल बाहर आ जाएंगे तो उसका नाम डाई इथाइल हो जाएगा। देखो हिंट भी मैं साथ साथ दे रहा हूँ, इससे बढ़िया टीचर मिलेगा तुम्हें कोई, हिंट भी साथ साथ दे रहा है, ठीक है। चलो जी, ये दो एग्जाम्पल आपको कर लेने होंगे। डन है, पक्की बात है, बढ़े आगे। चलो जी, अब अदर organic compounds की बात करते हैं। तो हमारे, मैंने जैसा कि आपको बताया था कि हमारे पास कुल मिला के छः organic compounds हमें टेंथ में पढ़ने हैं। ऐसा नहीं है कि टेंथ में ही, अ, जो छः हाइड्रोकार्बन, छः organic compounds है बस वही छः हैं, नहीं नहीं नहीं, मैंने आपको बताया था शायद बारह तेरह हाइड्रो, अ, organic compounds टोटल हमें पढ़ने होते हैं। चौदह हैं, अगर मैं सबको सब ब्रांचिंग सब डिवीजन सब मिला लूँ तो चौदह फंक्शनल ग्रुप्स हमें इलेवेंथ क्लास में पढ़ने और, और भी होते हैं। लेकिन फिलहाल अगर बात करें तो, अ, हमें सिर्फ छः ही पढ़ने, जिसमें से एक हम लोग पढ़ चुके हैं विच इज हाइड्रोकार्बन। अब हम लोग बाकी के और पढ़ेंगे और उसके बाद हम साइक्लिक organic compounds पे चलेंगे। तो अदर organic compounds में हमारे पास सेकेंड ऑर्गेनिक कंपाउंड आ रहा है हेलो एल्केन। पाँच पाँच मिनट लगेंगे इनको पढ़ने में, बस अगर आपने ध्यान से सुना तो। हेलो एल्केन्स, हेलो एल्केन्स में क्या होता है, इनके अंदर कार्बन के साथ एक्स यानी कि हेलोजन लगा होता है, कार्बन के साथ हेलोजन लगा होता है। अब कार्बन के साथ हेलोजन, एक्स मतलब हेलोजन, यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि एक्स का मतलब हेलोजन है, और हेलोजन कौन-कौन होते हैं अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूं। यहाँ पे एक्स हेलोजन होता है जो कि फ्लोरीन हो सकता है, क्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है, आयोडीन हो सकता है। इनको हम हेलोजन बोलते हैं। इनको हम हेलोजन क्यों बोलते हैं, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन में हम लोग पढ़ेंगे या नहीं भी पढ़ पाएंगे तो छोड़ दो, ये सॉल्ट्स फॉर्म करते हैं वगैरह वगैरह, इसलिए इनका नाम हेलोजन पड़ गया, बट छोड़ दो। अगर कार्बन के साथ हेलोजन लगाओ तो अगर हमारे एल्केन में यानी कि हमारे कार्बन के साथ अगर हेलोजन लगा हो तो उसे हम लोग बोल देते हैं हेलो एल्केन। तो कार्बन के साथ हेलोजन लगाओ तो उसे हेलो एल्केन बोल देते हैं। एग्जाम्पल अभी दे रहा हूं, लेकिन अगर इनका नामकरण करना हो तो हेलो एल्केन्स में नामकरण में क्या होता है, आपको नाम के आगे प्रीफिक्स लगाना होता है, आपको एक प्रीफिक्स लगाना होता है, प्रीफिक्स।
और प्रीफिक्स लगाना होता है हेलो। हेलो का मतलब क्या है, अगर क्लोरीन है तो आपको लगाना होगा क्लोरो, ब्रोमीन है तो आपको लगाना होगा ब्रोमो, आयोडीन है तो आपको लगाना होगा आयोडो, और फ्लोरीन है तो आपको लगाना होगा फ्लोरो। ये आपको ये बात ध्यान रखनी है कि ये आपको सफिक्स नहीं प्रीफिक्स यानी कि नाम के आगे लगाना है। अभी हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे तो आप समझ जाओगे, ध्यान रखना। अभी हम सबके पांचों को पहले एक साथ पढ़ लेते हैं, फिर सबके क्वेश्चंस एक साथ करेंगे। पहले सबको एक साथ पढ़ लेते हैं, ये जरूरी है, ठीक है जी। इसके बाद सेकेंड हमारे पास आता है अल्कोहल्स। अब अल्कोहल्स एक्सपेक्टेशन वर्सेस रियलिटी वाली मैंने वीडियो बनाई थी एक बारी, आप science and fun पे जाके देखना, दारू पार्टी वाली। और मिलिंद गाबा जी जिनके ऊपर मैंने वीडियो बनाई थी, उन्होंने इसको अपने इंस्टाग्राम पे शेयर भी किया था यूट्यूब से लेके। वहाँ मैंने बताया था कि हम अल्कोहल वर्ड सुनते ही क्या समझते हैं, और एक्चुअली अल्कोहल का मतलब यहाँ पे हमारे केमिस्ट्री में बहुत अलग होता है। केमिस्ट्री में अल्कोहल का मतलब होता है, केमिस्ट्री में अल्कोहल का मतलब होता है कि कार्बन के साथ OH लगा हुआ होना चाहिए। केमिस्ट्री में अल्कोहल का मतलब बाकी कुछ भी लगाओ यार, बट कार्बन के साथ OH यानी हाइड्रोक्सी ग्रुप लगा होना चाहिए। अगर कार्बन के साथ OH ग्रुप लगा हुआ है तो वो हमारे लिए क्या कहलाया जाता है, अल्कोहल। अगर कार्बन के साथ OH ग्रुप लगा हुआ है तो उसे हम लोग बोल देते हैं अल्कोहल। अब इसमें जो नामकरण होता है उस नामकरण में हमें सफिक्स यूज करना होता है, और सफिक्स में यूज करते हैं ऑल, सफिक्स में यूज करते हैं ऑल, ठीक है। इसके सफिक्स में यूज करेंगे ऑल। जैसे अभी मैं पता पढ़ाऊंगा आपको, मान लो चार कार्बन है तो चार कार्बन और सिंगल बॉन्ड है तो ब्यूटेन, तो नाम के पीछे लग जाएगा ऑल, तो नाम हो जाएगा ब्यूटेनॉल। पढ़ाएंगे आपको, इनमें नाम के आगे लगाना है, लेकिन यहाँ पे सफिक्स है जो नाम के पीछे आएगा, ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है जी। इसके बाद तीसरा हमारे पास आता है एल्डिहाइड। अब एल्डिहाइड जो है उसमें क्या होता है, फंक्शनल ग्रुप कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ और उसी के साथ एच लगा होता है। कार्बन के साथ ही डबल बॉन्ड ओ और उसी के साथ एच लगा होता है। इसको हम लोग ऐसे भी दिखाते हैं सी एच ओ, इसको हम ऐसे भी दिखाते हैं सी एच ओ। तो कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ और उसी के साथ एच लगाओ, जिसको सी एच ओ भी बोलते हैं। चो मत बोल देना इसको, सी अलग है, एच अलग है, ओ अलग है, तो इसको सी एच ओ बोलते हैं। यह है एल्डिहाइड। इसमें जो हमें नाम के पीछे लगाना होता है सफिक्स, वो लगाना होता है अल। अब बहुत कंफ्यूजन होती है भाई बच्चों को, इसमें ऑल है ओ एल, इसमें अल है ए एल। अभी हम क्वेश्चन करेंगे तो आप समझ जाओगे। इसके बाद हमारे पास आता है कीटोन। अब कीटोन क्या होता है भाई, कीटोन को थोड़ा ध्यान से सुनना है। कीटोन में जो फंक्शनल ग्रुप होता है वो क्या होता है, कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ, कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ और आसपास एक एक कार्बन और होनी चाहिए। इसमें क्या था, कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ और एक तरफ एच होना चाहिए, बाकी कुछ भी हो, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे क्या है, कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ और आसपास कम से कम एक एक कार्बन और होनी चाहिए। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, और उसका सी सी ओ सी ऐसे भी लिख सकते हैं। तो कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ होना चाहिए और उसके साथ आसपास और कार्बन भी होने चाहिए। तो आप इतनी अकल तो लगा सकते हो कि अगर मुझे कीटोन बनाने हैं तो कम से कम तीन कार्बन तो चाहिए ही चाहिए। एक कार्बन या दो कार्बन से कीटोन नहीं बन सकता। अभी तक जितने भी कंपाउंड पड़े वो दो कार्बन से बन जाते हैं। और ये मतलब अभी मतलब हेलो एल्केन हो, एल्कोहल हो, अभी तक दो ही पड़े और एल्डिहाइड हो, सॉरी तीन, ये एक कार्बन हो, दो हो, तीन हो, कितने से भी बन जाएंगे, कोई इनकी रिक्वायरमेंट नहीं है, शर्त नहीं है। लेकिन कीटोन को क्या कहना है, कार्बन के साथ डबल बॉन्ड और आसपास और एक एक कार्बन होना चाहिए, जिसका मतलब है कम से कम तीन कार्बन तो चाहिए ही चाहिए आपको होंगे, ठीक है। अब इनके लिए ना, अभी मैं ना जब इनके आपको एग्जाम्पल्स कराऊंगा ना, क्वेश्चन कराऊंगा, आप कहोगे अरे ये तो बड़ा आसान है। तो कीटोन के लिए आपको नामकरण में पीछे आपको फिर से सफिक्स लगाना है और सफिक्स लगाना है ऑन। इसकी स्पेलिंग वन वाली है ओ एन ई, बट आपको इसे बोलना ऑन होगा, ठीक है। और हमारे पास आ, अच्छा ये तीसरा है, ओ मैनू मिले या नहीं मैं, मिले या नहीं मैं, मैनू मिले या नहीं मैं, यहाँ चार आ जाएगा बच्चों और यहाँ पाँच आ जाएगा। और इसके बाद हमारे पास आखिरी फंक्शनल ग्रुप आ जाएगा, फिर आग लगाएंगे बच्चों, और वह है कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है जी। बाकी अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड के बारे में अभी हमें कुछ प्रॉपर्टीज भी पढ़नी है और उन प्रॉपर्टीज के साथ साथ कुछ एक्सपेरिमेंट्स भी होंगे जो हम वन शॉट में नहीं डालेंगे। इसको हम आ, कह सकते हो टेन मिनट्स के जो कंसेप्ट लेक्चर्स हैं या तो उसमें डाल देंगे जहाँ पे एक्सपेरिमेंट्स आएंगे। एक्सपेरिमेंट्स की मदद से आपको टेन मिनट के कंसेप्ट लेक्चर्स में समझाएंगे या ऐसा कुछ समझाएंगे, बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा वो। लेकिन अभी हम बात करें कार्बोक्सिलिक एसिड की, तो कार्बोक्सिलिक एसिड क्या है, जिसमें हमारे पास जो फंक्शनल ग्रुप रहेगा, I hope आपको याद हो, हमने आपको बताया कि यहाँ पे आपको कंसेप्ट्स अंडर टेन मिनट मिलेंगे और उसमें मैं आपको यहाँ पे इस चैप्टर के कुछ कंसेप्ट्स को एक्सपेरिमेंट से समझाऊंगा, बड़ा ही मज़ा आने वाला है मुझे। वन शॉट को वन शॉट रखते हैं, इसमें एक्सपेरिमेंट्स नहीं डालते, लेकिन कंसेप्ट्स अंडर टेन मिनट या फिर आ, जो शॉर्ट वीडियोस हैं एक मिनट की, उसके अंदर एक्सपेरिमेंट्स करके उनको सेपरेट रखते हैं। तो कार्बोक्सिलिक एसिड की अगर बात की जाए तो इसमें कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ होता है, इसमें कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ होता है और उसी के साथ ओ एच होता है। अब आप कंफ्यूज मत होना, इसमें सिर्फ ओ एच है, उसमें कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ है और एच है, इसमें कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ है और आसपास कार्बन है, बहुत अलग है सब। इसमें कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ है और उसके साथ ओ एच भी है। इसको हम लोग सी ओ ओ एच ऐसे भी बोल सकते हैं। अब आप इसको बोलने की कोशिश मत करना, बट इसको हम सी ओ ओ एच ऐसे भी बोल सकते हैं।
अब अगर बात की जाए तो इसमें जो सफिक्स लगता है उसमें बड़ा एक इंटरेस्टिंग काम है। इसमें जो सफिक्स लगता है वो लगता है ओइक एसिड। इसमें जो सफिक्स लगता है वो लगता है ओइक एसिड और स्पेस आता है। अभी तक हमने कहीं पे भी ऑर्गेनिक के नेमिंग में स्पेस देने से मना किया था, लेकिन यहाँ पे एसिड और ओइक के बीच में आपको स्पेस देना होगा, ध्यान रहे, ठीक है जी। तो ये हमारे छह फंक्शनल ग्रुप होते हैं। अब मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये रहेगी कि आप वीडियो को पॉज करें और ये छः के छः फंक्शनल ग्रुप्स को कहीं पे लिखें और पढ़ें और समझें कि नाम के पीछे क्या-क्या आना है, क्योंकि अब मैं इनके ऊपर मिले जुले क्वेश्चंस आपको करवा रहा हूँ और जब मैं इनके ऊपर मिले जुले क्वेश्चंस आपको कराऊंगा तो फिर आपको वो क्वेश्चंस तभी समझ में आएंगे जब आपको पता हो कि यार ये कंपाउंड कौन सा है, इसके नामकरण कैसे करना है, एनॉल एनॉल, ठीक है जी। चलो आओ, सबसे पहला C H three C H two C H two C H two C L. अब आप ये तो समझ रहे हो ना कि जो हमारे पास एल्केन हुआ करते थे उसमें से एक एच कम हो जाएगा, उसके बदले में सी एल लग जाएगा या हेलोजन लग जाएगा ना, उसके हिसाब से, ठीक है। अब जैसे कि एक दो तीन चार, अगर यहाँ पे सी एल ना लगा होता तो एक दो तीन चार, तो इसका नाम हो जाता ब्यूटेन। लेकिन अब सी एल लगा हुआ है जो कि एक हेलो एल्केन है, और हेलो एल्केन में हमें नाम के आगे लगाना है हेलो, क्लोरीन है तो क्लोरो, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा क्लोरो, क्योंकि क्लोरीन लगा हुआ है और चार कार्बन है तो ब्यूटेन, तो इसका नाम हो जाएगा क्लोरोब्यूटेन, इसका नाम हो जाएगा क्लोरोब्यूटेन। ऐसे ही मानो लगा हुआ है C H three C H two C H two O H. अब ओ एच का मतलब एल्कोहल है, कितने कार्बन है इसके अंदर, तीन, तीन कार्बन का मतलब वैसे तो प्रॉप होता है और सब में सिंगल बॉन्ड है तो एन, तो वैसे तो इसका नाम प्रोपेन होना चाहिए था, लेकिन जब ओ एच लगता है यानी कि जब एल्कोहल होता है तो नाम के पीछे आपको ऑल लगाना है। अब प्रॉब्लम क्या है कि भाई अगर मैं ऐसे लिखूंगा प्रोपेन और फिर पीछे ऑल लगाऊंगा तो इसकी प्रोनाउंसिएशन बिगड़ जाएगी और इसका नाम ऐसे प्रोनाउंस होगा प्रोपेनियोल, तो फिर वो थोड़ा सा अजीब सा लगता है। तो हमारी केमिस्ट्री ने डिसाइड किया कि जब भी आप एल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक एसिड और एल्कोहल के नाम कर रहे होगे तो पीछे से ई हटा देना। जैसे प्रोपेन की स्पेलिंग में ई आता है ना, उसमें से ई को हटा देना और नामकरण हो जाएगा इसका प्रोपेनॉल, प्रोपेनॉल, ठीक है जी। ऐसे मान लो C H three C H two C double bond O C H three. अब मान लो ये है। अब पहली बात तो ये कीटोन है, कैसे पता लगा ये कीटोन है? बिकॉज कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ है और इधर इधर एक एक कार्बन हमें मिल रहा है, तो ये कीटोन है, एल्डिहाइड नहीं है। एल्डिहाइड में कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ और उसके इधर और इधर एच होना चाहिए, जो कि यहाँ नहीं है। और ये कार्बोक्सिलिक भी नहीं है, कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ और इधर उधर ओ एच होना चाहिए, तो ये एल्डिहाइड और कार्बोक्सिलिक नहीं है।
ये कीटोन है। कीटोन कैसे है? बिकॉज़ कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ लगा हुआ है और इधर इधर एक एक कार्बन और है। ठीक है, तो चार कार्बन हो गए। चार कार्बन का मतलब हो गया ब्यूट, सब में सिंगल बॉन्ड है एन, और मैंने आपको बताया ई को हटाना है। अब कार्बन के साथ जो डबल बॉन्ड ओ लगा हुआ है इसको कीटोन बोलते हैं। कीटोन के लिए मैंने आपको बताया नाम के पीछे आपको ऑन लगाना है। क्या लगाना है? On, O N E on लगाना है। तो नाम इसका हो गया ब्यूटेनॉन, नाम इसका हो गया ब्यूटेनॉन, समझ गए, नाम हो गया इसका ब्यूटेनॉन। ऐसे करके अगर मैं थोड़े से और एग्जांपल कराऊं, C H three, C H two, C H two, C H two, C O O H, जैसे ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, है ना, तो इसमें एक दो तीन चार पाँच कार्बन है, पाँच का मतलब पेंट है, सब में सिंगल बॉन्ड है एन। अब कार्बोक्सिलिक एसिड के लिए पीछे लगाना है ओइक एसिड, तो नाम आ जाएगा पेंटेनोइक एसिड, नाम आ जाएगा पेंटेनोइक एसिड। एक एल्डिहाइड का कर लें, सी डबल बॉन्ड ओ, इधर लगा हो उधर लगा हो, उससे क्या फर्क पड़ता है। अच्छा थोड़ा इसको थोड़ा अलग तरीके से दिखाता हूँ। मान लो यहाँ पे सी थ्री एच सेवन लगा हुआ है, बात एक ही है, इसको मैं C H two, C H two, C H three लिख दूँ, ऐसे लिख दूँ। हमें टोटल नंबर ऑफ कार्बन देखने हैं। अब यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं? तीन और एक चार है, चार है तो मुझे बस ब्यूटेन लिखना है और नाम के पीछे हमें एल्डिहाइड है तो अल लगाना है, तो नाम ब्यूटेनल हो गया, नाम ब्यूटेनल हो गया। डन है, डन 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 डन, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है जी। तो इसके बाद हमारे पास आएंगे साइक्लिक हाइड्रोकार्बन, लेकिन मेरी रिक्वेस्ट है कि पहले छः के छः इसके ऊपर हम बहुत सारे क्वेश्चन करने वाले हैं। अरे पता ना भूल गया, संडे को, कमिंग संडे को हम लोग कार्बन एंड इट्स कंपाउंड के ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आ रहे हैं। संडे को ही कार्बन एंड इट्स कंपाउंड के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आ रहे हैं हम लोग, तो वहां पे इसके मैं काफी क्वेश्चंस लाऊंगा, वहां पे हम इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे। अभी इसको वन शॉट के हिसाब से इतने क्वेश्चन मेरे हिसाब से बहुत हैं। आगे चलते हैं साइक्लिक हाइड्रोकार्बन्स पे, डन है, ठीक है, ठीक है भाई। तो आ, इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि हम लोग टेलीग्राम पे हमने असाइनमेंट भी डाल, इसका पीपीटी तो जाएगा ही जाएगा, साथ ही साथ कार्बन कंपाउंड का एक असाइनमेंट भी जाएगा। तो नीचे टेलीग्राम हो सकता है शायद असाइनमेंट का ही लिंक दे दिया हो नीचे या टेलीग्राम का, वो आप लोग देख लेना यार, वो टीम देख लेती है। लेकिन असाइनमेंट भी है और पीपीटी भी है। तो क्योंकि ये वन शॉट है तो जैसे आपका वन शॉट हो जाएगा, जैसे आप इसको रिवाइज कर लोगे पूरे चैप्टर को, मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप एक बार उसके असाइनमेंट को भी गो थ्रू करें, उसको करें, और उसका सॉल्यूशन भी आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा with the passage of time. तो आप उस सॉल्यूशन से अपने आंसर्स भी मैच कर सकते हैं और उसी असाइनमेंट के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी हम लोग यहाँ पे करवा देंगे, तो ये भी आप लोग थोड़ा ध्यान में रखिएगा। चलिए अब बात करते हैं साइक्लिक हाइड्रोकार्बन्स की। शायद नाम से पता लग रहा हो, ऐसे हाइड्रोकार्बन जो कि साइकिल की फॉर्म में बैठे होते हैं, जो साइक्लिक स्ट्रक्चर बना के बैठे होते हैं, उन्हें हम लोग साइक्लिक हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं। तो साइक्लिक हाइड्रोकार्बन्स में कुछ भी नहीं होता है, बस एक छोटा सा पॉइंट ध्यान रखना होता है और वो होता है यूज साइक्लो एज प्रीफिक्स। आपको प्रीफिक्स में जो भी नामकरण आप कर रहे थे वैसे ही करना है, बस नाम के आगे साइक्लो आ जाएगा। आओ जरा समझें, जैसे कि C H two, C H two, C H two, C H two. अब जैसे कि ये हमारे पास एक कंपाउंड हो गया, ये साइक्लिक हाइड्रोकार्बन है। कैसे? क्योंकि ये साइकिल की फॉर्म में, इसकी कोई शुरुआत और अंत नहीं है, तो इनको हम साइक्लिक हाइड्रोकार्बन कहते हैं। अब इसके नाम के आगे हमारे पास पहली बात तो आ जाएगा साइक्लो। वैसे अगर ये मान लो एक ही लाइन में होता तो इसमें चार कार्बन थे तो नाम हो गया इसका ब्यूटेन, लेकिन क्योंकि ये साइकिल की फॉर्म में तो नाम हो जाएगा साइक्लोब्यूटेन, नाम हो जाएगा साइक्लोब्यूटेन। ऐसे अगर मैं आपको बोलूं कि भाई C H two, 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 अब जैसे कि ये पांच कार्बन है, अब पांच कार्बन साइकिल की फॉर्म में बैठे हैं तो नाम क्या हो जाएगा साइक्लो, पांच कार्बन है तो पेंट, सब में सिंगल बॉन्ड है तो एन, तो नाम हो जाएगा साइक्लोपेंटेन। अब मान लो कहीं पे डबल बॉन्ड आ गया तो डबल बॉन्ड आ गया, डबल बॉन्ड से क्या डरना भाई। अब जैसे कि यहाँ पे आ गया मान लो ये, और यहाँ पे डबल बॉन्ड आ जाता है तो पांच कार्बन है साइक्लो, साइक्लो पांच कार्बन है तो पेंट, अब डबल बॉन्ड भी है तो ईन, तो नाम हो जाएगा साइक्लोपेंटीन। साइकिल की फॉर्म में अगर कोई हाइड्रोकार्बन है तो बस नाम के आगे साइक्लो आना है, बाकी सब ठीक है। अच्छा, और ध्यान दें जो जनरल फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़े थे वो साइक्लिक हाइड्रोकार्बन्स में वैलिड नहीं होते हैं। जनरल फॉर्मूला सिर्फ लीनियर हाइड्रोकार्बन्स में वैलिड है, साइक्लिक हाइड्रोकार्बन में ये वैलिड नहीं है, ध्यान रखिएगा, ठीक है जी। अ, एक दो क्वेश्चंस मैं इसके ऊपर आपको एक स्लाइड और लेके इसके ऊपर एक दो और एग्जांपल करा देता हूँ, ऑल दो आप बेसिक तो समझ ही गए, ठीक है ना। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे आपको चौथा और एग्जांपल कराऊं, जैसे कि C H two, C H two, C H two, C triple bond C, C H two, मान लो ऐसा है, ठीक है ना। अब यहाँ पे हमारे पास छह कार्बन है, आप देख सकते हो। अब छह कार्बन का मतलब क्या होता है, हेक्स। छह कार्बन का मतलब क्या होता है, हेक्स, और ये साइकिल की फॉर्म में है, तो यहाँ पे नाम आ गया पहली बात तो साइक्लो, छह कार्बन है तो हेक्स। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक ट्रिपल बॉन्ड भी है, तो ट्रिपल बॉन्ड को हम आइन बोलते हैं, तो ये हो जाएगा साइक्लोहेक्साइन, ये हो जाएगा साइक्लोहेक्साइन। तो इस प्रकार से चीजें जो है वो चलेंगी, सिंपल है। चलिए अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, जिसको हम लोग बेंजीन बोलते हैं। बेंजीन एक साइक्लिक कंपाउंड है जो कि एग्जाम में काफी पूछा जाता है, जिसका फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स। काफी पूछते हैं ये, इसकी ये अलग है, ये बाकियों से अलग है। ये एक्चुअली केमिकली कैसे अलग है ये तो आप सीख पाओगे अगले चैप्टर में, इस चैप्टर में आप नहीं सीख पाओगे कि अगले चैप्टर मतलब अगले एक्चुअली क्लास में, सॉरी अगले चैप्टर में भी नहीं, अगली क्लास में मतलब कि 11th में, कि बेंजीन क्यों इतना इंपॉर्टेंट कंपाउंड है, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन शॉर्ट ऐसा समझाऊं तो आधी ऑर्गेनिक बेंजीन के ऊपर टिकी हुई है, ये बहुत बड़ी बात बोल दी मैंने। लेकिन बेंजीन होता क्या है? बेंजीन में पहली बात तो छह कार्बन होते हैं, और इंटरेस्टिंग बात यह है कि एक सिंगल बॉन्ड होता है, फिर एक डबल होता है, एक सिंगल होता है, फिर एक डबल होता है, एक सिंगल होता है, फिर एक डबल होता है, है ना। आप देखो अगर आप ध्यान से तो हर एक कार्बन के तीन तीन बॉन्ड पूरे हो गए हैं, तो कार्बन तो चार बॉन्ड बनाता है, तो एक एक उसके साथ एच जाके लग जाता है, एक एक उसके साथ एच जाके लग जाता है, तो इसको हम लोग बेंजीन, ये एक स्पेशल ऑर्गेनिक, ये एक स्पेशल साइक्लिक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसको बेंजीन बोलते हैं, और इसमें छह कार्बन लगे होते हैं, और छह कार्बन में एक सिंगल फिर एक डबल, फिर एक सिंगल फिर एक डबल, एक छोड़ के एक डबल बॉन्ड जो है वो लगा यहाँ पे रहता है। बेसिक बेसिक बात है, डन है, ओके ओके। इसके लुईस डॉट स्ट्रक्चर वगैरह अभी बनाते हैं हम लोग, बनाएंगे भी, अभी हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है।
हाँ जी, तो आई होप आपने टेंथ के छः के छः फंक्शनल ग्रुप्स को यहाँ पे रिवाइज किया, यानी कि हाइड्रोकार्बन, उनमें branching, aldehyde, ketone, carboxylic, haloalkane, इन सबको। तो इन छह फंक्शनल ग्रुप को रिवाइज करने के बाद इन छह के छह को ढंग से याद कर लीजिएगा, खासकर हाइड्रोकार्बन्स। और अगले लेक्चर में हम बाकी फंक्शनल ग्रुप जिनके नाम आपने टेंथ में नहीं सुने थे उनके Nomenclature के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you so much.